दोस्तों, मैं स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Astha computer foundation में। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे इस टैली में कि टैली में आगे क्या होता है, क्योंकि पिछले वीडियो में हमने टैली के बारे में आपको बता दिया है कि कंपनी कैसे बनती है टैली में, कंपनी इन्फो से क्या क्या होता है। तो कंपनी इन्फो के जितने भी फीचर्स हैं उनके बारे में हमने आपको पिछले वीडियो में बताया था, और यदि आप लोगों ने उन वीडियो को नहीं देखा तो हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। और फ्रेंड्स, अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले वीडियो आपको मिलते रहें। तो चलिए बात करते हैं इस वीडियो के फ्रेंड्स। तो इस वीडियो में हम आपको बताते हैं कि देखिए गेटवे ऑफ टैली पे, यानी जैसे आप कंपनी बनाते हैं टैली में, तो कंपनी बनाने के बाद आप गेटवे ऑफ टैली पे आ जाते हैं और गेटवे ऑफ टैली से आपको कंपनी इन्फो में जाना है तो आप करेंगे यहाँ पर आल्ट एफ थ्री कीबोर्ड से अपने प्रेस करेंगे तो हम कंपनी इन्फो के डायलॉग बॉक्स में पहुँच जाएंगे। और कंपनी इन्फो के जितने भी फीचर्स हैं इनके बारे में हम पिछले वीडियो में बता दिए हैं फ्रेंड्स। अगर आप लोगों ने उन वीडियो को नहीं देखा तो आप हमारे चैनल से देख सकते हैं। अब हम बात करते हैं फ्रेंड्स इसमें आगे के फीचर्स कि गेटवे ऑफ टैली में जैसे accounting इन्फो है, अकाउंट इन्फो से क्या होता है, इसमें जो जो फीचर्स हैं उनके बारे में बात करेंगे। इन फीचर्स को बताने से पहले आपके लिए यह जानना ज़रूरी है कि टैली में बेसिक चीज़ें जो और होती हैं वो क्या हैं, उनके बारे में पहले बात करेंगे। तो चलिए इस टैली को हम पहले तो फिर मिनिमाइज करते हैं। अभी यहाँ से हमने टैली को मिनिमाइज कर दिया फ्रेंड्स। और अब हम बात करते हैं अपने आगे फीचर्स के बारे में कि इसमें और जो मीनिंग है मेन मेन वो क्या है, उनके बारे में आपको जानना बहुत ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स देखिए, यदि आप accounting का काम करते हैं और अकाउंट सीखना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले जानना ज़रूरी है कि अकाउंट में assets कितनी प्रकार की होती हैं और उन assets में कौन-कौन सी assets आती हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, assets जो हमारी हैं वो दो प्रकार की होती हैं। पहली जो हमारी assets है फिक्स assets है और दूसरी है करंट assets. तो फिक्स असेट में कौन सी संपत्तियां आती हैं? फिक्स असेट मीन्स होता है स्थायी संपत्ति और करंट assets मीन्स होता है चालू संपत्ति। तो फ्रेंड्स, यदि आप टैली पे काम करते हैं accounting पर, तो फिक्स असेट्स के अंतर्गत वो संपत्तियां आती हैं फ्रेंड्स जिनमें लंबे समय बाद परिवर्तन होता है या परिवर्तन ना होता हो या लंबे समय बाद परिवर्तन होता हो। जैसे कि हम कोई एक प्लांट लगाना चाहते हैं, एक प्लांट चलाना चाहते हैं, तो उसके लिए हमने मशीन खरीद ली फ्रेंड्स। तो मशीन जो हमारी ये है, ये क्या है, फिक्स असेट्स है, क्योंकि मशीन तो फ्रेंड्स कोई तो रोड डेली यानी मशीन डेली तो कोई ख़रीदता नहीं। तो ये मशीन हमारी फ्रेंड्स क्या होगी, फिक्स असेट होगी, क्योंकि मशीन हम एक बार परचेज करते हैं, बार बार परचेज नहीं करते हैं। इसी तरह अगर आप बिल्डिंग परचेज कर लेते हैं या बिल्डिंग बना लेते हैं तो बिल्डिंग आपकी क्या है, फिक्स assets है, क्योंकि ये स्थायी संपत्ति है। इसी तरह फर्नीचर है, वो भी आपका फिक्स असेट होगा। लैंड यानी जो भूमि होगी वो फिक्स असेट होगी। व्हीकल जो गाड़ियाँ आपकी हैं वो सारी फिक्स असेट होंगी। यानी वो संपत्तियाँ जो लंबे समय बाद परिवर्तन होता है या ना होता हो तो वो फिक्स असेट के अंतर्गत आती हैं। सबसे पहले ये जानना आपके लिए ज़रूरी है।
दूसरा हमारा होता है करंट Assets. तो करंट Assets में देखिए चालू संपत्ति कहते हैं। चालू संपत्ति मतलब वो होती है जिन संपत्तियों में जल्दी जल्दी परिवर्तन होता हो, जैसे कि कैश इन हैंड, मतलब अगर आपके पास रुपया पैसा है तो वो भी आपके पास बदलता रहता है, कोई ज़रूरी नहीं कि जो पैसा है वो फिक्स ही रहेगा, तो ये होगा आपका करंट Assets. और नेक्स्ट है, अगला ऑप्शन है, सेकंड ऑप्शन हमारा है कैश इन बैंक, यानी बैंक में जो भी आपका अकाउंट्स है उसमें भी आपका जो भी रुपया पैसा बदलता रहता है, तो ये कैश इन बैंक ये भी आपका करंट Assets होगा। नेक्स्ट अगला है डेप्टर्स। डेप्टर्स जितने भी होंगे आपके देनदार, किसी से पैसा आप देते हैं या किसी को लेते हैं किसी से, तो ये क्या होंगे आपके करंट Assets होंगे। इसी प्रकार नेक्स्ट अगला ऑप्शन हमारा है इसमें बिल। तो बिल जो है हमारा वो भी करंट Assets होगा, क्योंकि बिल आपका भी बदलता रहता है, कोई फिक्स बिल तो आता नहीं, तो ये भी बिल जो हमारा होगा वो करंट Assets होगा। इसी प्रकार हम एडवांस, एडवांस यानी पैसा हम किसी को एडवांस देते हैं या किसी से एडवांस लेते हैं, तो ये सब क्या होंगे आपके करंट Assets होंगे। नेक्स्ट अगला जो ऑप्शन हमारा होता है फ्रेंड्स वो है Liabilities. तो Liabilities मीन्स होता है दायित्व, यानी हमारा दायित्व क्या है, क्या लायबिलिटी हमारी है, ये सब जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी होता है। और लायबिलिटी हमारी दो प्रकार की होती हैं, एक होता है लॉन्ग टर्म Liabilities और एक होता है करंट Liabilities. तो लॉन्ग टर्म में आता है लोन फ्रॉम फाइनेंशियल, यानी जैसे हम कोई लोन लेते हैं, एक साल से अधिक का लोन लेते हैं, लंबे समय के लिए लेते हैं, तो वो होगा हमारा long term liability, long term from financial. और नेक्स्ट हमारा होगा करंट लायबिलिटी में हमारा आता है क्रेडिटर्स, बिल, यानी किसी भी वस्तु का खरीदते हैं जैसे बिल, उसका बिल जो भी होगा वो बिल है, एडवांस है। इसके अलावा हमारा है बुक ओवरड्राफ्ट। बुक ओवरड्राफ्ट क्या होगा, जैसे फ्रेंड्स मान लीजिए हम कोई सामान वन थाउजेंड का परचेज करते हैं और उसको हम ट्वेल्व हंड्रेड का बेच देते हैं, यानी एक हज़ार का सामान में ख़रीदा और बारह सौ का सेल कर दिया, तो जो प्रॉफिट होगा वो ओवरड्राफ्ट होगा एक प्रकार से हमारा। नेक्स्ट हमारा है शॉर्ट टर्म लोन, यानी ये जो शॉर्ट टर्म लोन होता है फ्रेंड्स वो होता है एक साल से कम का लोन, जो हम बैंक से लेते हैं या कहीं से भी जो लेते हैं बैंक वगैरह से, तो जो शॉर्ट टर्म लोन लोन होगा वो एक साल से कम का लोन होगा। तो नेक्स्ट अगला जो हमारी मीनिंग है टैली की, देखिए फ्रेंड्स शेयर, शेयर पर डिविडेंड यानी मुनाफा मिलता है। अगर हम शेयर अपने मार्केट में बेचते हैं तो हम लोग क्या लेते हैं, लाभ लेते हैं, प्रॉफिट। और डिबेंचर अगर हम किसी को देते हैं अपने तो उससे हम क्या लेते हैं, इंटरेस्ट लेते हैं यानी ब्याज। और देखिए ये एक फार्मूला है फ्रेंड्स, Capital. अगर आपको Capital निकालनी है तो क्या आप करेंगे, Assets से Liabilities घटा देंगे तो आपकी Capital आ जाएगी। जैसे मान लीजिए कि हमारे पास जो assets हैं वो टोटल Assets हमारे पास हैं फाइव थाउजेंड, यानी पाँच हज़ार की Assets हैं और जिसमें तीन हज़ार की Liabilities हैं। तो पाँच हज़ार से हमने जब तीन हज़ार माइनस कर दिया तो जो दो हज़ार बचेगा वो मेरी Capital होगी, पूंजी। इसी तरह Liabilities आपको निकालना है तो आप क्या करेंगे, एसेट से Capital घटा देंगे। तो Assets हमारी फाइव थाउजेंड थी और Capital हमारी कितनी थी, दो हज़ार। तो Capital यानी एसेट से Capital यहाँ से माइनस कर दिया तो हमारी Liabilities कितनी आ गई, तीन हज़ार। इसी प्रकार अगर आपको एसेट निकालनी है टोटल, तो टोटल Assets क्या होगी, Liabilities और प्लस Capital को ऐड कर देंगे तो आपकी टोटल जो भी Assets हैं वो आपके सामने निकल कर आ जाएंगी। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। देखिए ये है जो रेवेन्यू, रेवेन्यू मीन्स होता है आय, यानी बिजनेस की जो आय होती है उसे रेवेन्यू कहते हैं प्रकार से। एक्सपेंस मीन्स होता है बिजनेस के खर्च, डेली के खर्च, यानी बिजनेस में क्या आया क्या गया, तो ये जो डेली के खर्च होते हैं उसको एक्सपेंस कहते हैं। और कास्ट होता है लागत, कास्ट मीन्स होता है लागत, यानी अगर हम कोई वस्तु बनाते हैं तो उसमें जो खर्च आता है उसे हम कहेंगे एक प्रकार से कास्ट। नेक्स्ट अगला ऑप्शन हमारा है प्रोपराइटर या ऑनर। ये कंपनी का मुख्य आदमी या मालिक होता है, क्योंकि जो भी बिजनेस चलाता है उसका ऑनर कौन है, तो उसको हम कहते हैं प्रकार से प्रोपराइटर या ऑनर कहते हैं। जो कंपनी या जो भी आप फर्नीचर जो भी बिजनेस कर रहे हैं उसका जो मालिक होगा वो ऑनर होगा। नेक्स्ट है ड्राइंग। ड्राइंग मीन्स होता है आहरण। इसका मतलब यह है कि पर्सनल यूज के खर्च, यानी अगर आप कोई बिजनेस चलाते हैं उस बिजनेस के पैसे से अपना स्वयं का खर्च चलाते हैं तो उसे हम कहेंगे ड्राइंग एक प्रकार से। नेक्स्ट अगला ऑप्शन हमारा है गुड्स। गुड्स में आता है रॉ मटेरियल, यानी कच्चा माल, जो हम लोग लकड़ी वगैरह खरीदते हैं उसे कच्चा माल कहते हैं प्रकार से। और नेट अगला ऑप्शन हमारा आता है ग्रॉस प्रॉफिट। तो ग्रॉस प्रॉफिट क्या है? ग्रॉस प्रॉफिट एक प्रकार का सकल लाभ है, क्योंकि देखिए Tally में प्रॉफिट एंड लॉस में अगर आप जाएंगे तो वहाँ पे आपको दो प्रॉफिट दिखाई पड़ेंगे, एक ग्रॉस प्रॉफिट होगा, एक नेट प्रॉफिट होगा। तो ग्रॉस प्रॉफिट होता है सकल लाभ और नेट प्रॉफिट होता है शुद्ध लाभ। तो ग्रॉस प्रॉफिट में क्या होता है, खर्चे जुड़े होते हैं और खर्चे निकालने पर जो प्रॉफिट होता है उसे शुद्ध लाभ कहते हैं। नेक्स्ट होता है हमारा अगला ऑप्शन है ट्रांजैक्शन। ट्रांजैक्शन मतलब होता है कंपनी के डेली के लेन देन, यानी कंपनी में क्या आया क्या गया, तो इसको ट्रांजैक्शन मीन्स होता है प्रकार से लेन देन। नेक्स्ट अगला ऑप्शन है एंट्री। एंट्री मतलब ट्रांजैक्शन के थ्रू एंट्री करना, जैसा ट्रांजैक्शन हो उसकी एंट्री उस हिसाब से हम करेंगे। नेक्स्ट आगे है एंटिटी। एंटिटी मीन्स होता है अस्तित्व, यानी बिजनेस का अस्तित्व क्या है। फिर है अगला ऑप्शन हमारा है फ्रेंड्स डेप्रिसिएशन मीन्स होता है एक प्रकार से ह्रास या घिसावट, यानी जैसे हम गाड़ी चलाते हैं तो गाड़ी में टायरों में ह्रास होता है, तो कमी मतलब किसी वस्तु में जो कमी होती है उसे हम डेप्रिसिएशन यानी ह्रास कहते हैं।
नेक्स्ट अगला ऑप्शन हमारा है इन्वेंट्री या स्टॉक, यानी आपके पास कितना स्टॉक है, यानी भंडार कितना है। तो ये सब मीनिंग है आपको जानना बहुत ज़रूरी है आगे टैली सीखने के लिए फ्रेंड्स। तो इस वीडियो में फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट अगले पार्ट में बताएंगे कि लेजर कैसे बनते हैं, लेजर किस प्रकार बनाएंगे, लेजर से क्या होता है। तो जानने के लिए अगले पार्ट्स को फ्रेंड्स आप लोग जरूर देखें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तब तक मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, गुड बाय।